नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। कर्नाटक के शिक्षण संस्थानों में हिजाब पर लगे प्रतिबंध के खिलाफ भारतीय मुसलमानों का एक बहुत बड़ा वर्ग अदालती लड़ाई लड़ रहा है। सुप्रीम कोर्ट में इस पे कार्रवाई चल रही है, लेकिन Iran में हिजाब के खिलाफ लोग सड़कों पे उतर आए हैं और कुर्दिस्तान से शुरू हुआ विरोध प्रदर्शन राष्ट्रव्यापी बन चुका है और Iran के 50 से ज़्यादा शहरों में लोग सड़कों पे उतर आए हैं। धरना प्रदर्शन, आगजनी की घटनाएं हो रही है जिसमें कई लोग मारे जा चुके हैं, लेकिन पीछे हटने को तैयार नहीं हैं। गुरुवार को दो थानों व वाहनों को आग के हवाले कर दिया गया। प्रदर्शन की शुरुआत बाद झड़पों से हुई और इसमें कई लोग मारे गए हैं। को बता दें कि लोगों का गुस्सा तब भड़का जब 13 सितंबर को महसा अमीनी 22 साल की युवती को सिर्फ इसलिए गिरफ्तार किया गया क्योंकि वो हिजाब नहीं लगाई थी और 16 सितंबर को उसकी मौत हो गई थी। इसके बाद ही कुर्दिस्तान की रहने वाली महसा अमीनी के फेवर में लोग सड़कों पे उतर आए और भड़क गए। महिलाओं ने अपने बाल काटने शुरू कर दिए विरोध में, क्योंकि वहाँ पे नियम है कि सिर को ढकना होगा, हिजाब पहनना होगा, नहीं तो बहुत कड़ी सजा दी जाती है। लेकिन 21वीं सदी की महिलाओं को ये कतई गंवारा नहीं है कि इस तरीके के बंधनों में उन्हें बांधा जाए। बस क्या था, Iran जल उठा। 50 से अधिक शहरों में हिंसा भड़क उठी, लोग सड़कों पे आने लगे, आगजनी होने लगी, थानों को फूंकने लगे। अब वहां की सरकार और पुलिस दोनों दबाव में आ गई है। दो तरह की रिपोर्ट है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अभी तक वहां पे जो भी हिंसा और आगजनी हिजाब के खिलाफ क्रांति में हुई है उसमें 10 से अधिक लोग मारे गए हैं, जबकि दूसरी रिपोर्ट के मुताबिक ये संख्या ज़्यादा है और 32 लोग के आसपास इसमें मारे जा चुके हैं। महिलाओं का साथ पुरुष भी दे रहे हैं। स्थिति पर नियंत्रण पाने के लिए ईरानी रिवोल्यूशनरी गार्ड ने अफवाह फैलाने वालों के खिलाफ चेतावनी जारी की है और ऐसे लोगों के खिलाफ न्यायपालिका से मुकदमा चलाने की अपील की है। गलत और अफवाह फैला करके लोग जो है हिंसा को भड़का रहे हैं। बात सिर्फ इतनी नहीं है कि हिजाब से छुटकारा मिलना चाहिए, महिलाओं को उनके हिसाब से जीने का अधिकार मिलना चाहिए, बल्कि जो वहाँ के सर्वोच्च नेता हैं आयतुल्लाह अली खामनेई, उनके खिलाफ भी गुस्सा भड़क उठा है। तेहरान के एक वीडियो में भीड़ यह कहती सुनाई देती है कि मोजताब तुम मर जाओगे लेकिन सर्वोच्च नेता नहीं बन पाओगे। मोजताब खामनेई के बेटे हैं और माना जा रहा है कि देश के अगले सर्वोच्च नेता वही होंगे। उधर महिलाओं के खिलाफ हिंसा और दुर्व्यवहार का आरोप लगाते हुए अमेरिका ने Iran की पुलिस पर प्रतिबंध लगा दिया है। Iran के खुफिया मंत्री पर भी अमेरिका ने प्रतिबंध लगा दिया है।
आपको बता दें कि 2019 के बाद हो रहे इस सबसे बड़े देशव्यापी प्रदर्शन से ईरानी सरकार सहम गई है। उसे प्रदर्शन के और विकराल रूप धारण करने का डर सताने लगा है, इसलिए पुलिस प्रदर्शनकारियों को दबाने के लिए बल प्रयोग कर रही है। वर्ष 2019 में गैसोलीन की कीमतों में वृद्धि के खिलाफ Iran में अभूतपूर्व प्रदर्शन हुए थे, जिनमें डेढ़ हज़ार से ज़्यादा लोग मारे गए थे। तो इस तरीके से 2019 के बाद 2022 में महिलाएं सड़कों पर उतरी हैं, वो है जिससे कि हिजाब क्रांति कहा जा रहा है। आज भी विरोध प्रदर्शन जारी है और आज का विरोध प्रदर्शन और बड़ा होने वाला है। अब देखते हैं कि Iran सरकार इस विरोध प्रदर्शन से कैसे निपटती है, क्या नियमों में कोई ढील देती है, संशोधन करती है या अपनी बात पर अड़ी रहती है। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।